अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking with Benazir. दोस्तों, हमने बहुत सारे कटलेट्स की रेसिपीज़ अपलोड की है। आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल सिंपल chickencutlet, जिसमें ना आलू इस्तेमाल करेंगे और ना ही अंडा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने चिकन का कीमा लिया 250 ग्राम। आप बोनलेस चिकन को भी वॉश करके मिक्सर में डालकर कीमा बना सकते हैं। मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम इस्तेमाल करेंगे सोया सॉस। तो ये 1 टेबलस्पून है, लाइट वाला, डार्क वाला बस 1 टीस्पून। हरी मिर्च मिलाएंगे इसमें, तो 2 हरी मिर्च छोटा-छोटा हमने कट किया। चॉप किया हुआ लहसुन 1 टेबलस्पून, बिल्कुल फाइन छोटा-छोटा चॉप करें। वैसे पेस्ट भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन इस तरह चॉप करने से बात ही अलग होती है। हमारे पास यहाँ कुछ वेजिटेबल्स हैं, हम वेजिटेबल्स डालकर हेल्दी करने वाले हैं कटलेट को। तो 1/3 Cup Sweet Corn, जिसे थोड़ा सा हमने बॉईल किया 2 से 3 मिनट। थोड़ी प्याज है, ये 1/4 कप के आसपास। 1/4 कप के आसपास हरी प्याज के पत्ते, गाजर 1/3 कप छोटा-छोटा चॉप किया। 2 क्यूब्स हमने चीज़ के लिए हैं जो ऑप्शनल है, आप नहीं चाहते तो बिल्कुल भी चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे। बहुत सारी सब्जियां डाल दी हमने इसमें। नमक डालेंगे तो नमक बस अभी हाफ टी स्पून। सोया सॉस डाला है हमने, हम चीज़ डालने वाले हैं तो स्टार्ट में बस हाफ टी स्पून। चीज़ को भी ग्रेट करके मिला देंगे। यहाँ हमने प्रोसेस चीज़ यूज़ की है 2 क्यूब्स। आप ज़्यादा चाहें तो इससे ज़्यादा भी डाल सकते हैं, या कोई और चीज़ मान लीजिए आपको मोज़रेला डालनी है या चेडर, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। चीज़ आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप चाहें तो थोड़ा मेयोनीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या टोटली आप पर है, स्किप कर दें। टमाटो केचप डाल देंगे 1 टेबलस्पून, साथ में विनेगर, वाइट विनेगर, ये भी हम डालेंगे 2 टीस्पून के आसपास। ये नहीं है तो आप लेमन जूस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ताज़ी कुटी हुई काली मिर्च, ये भी तकरीबन 1 टीस्पून के आसपास। बाइंडिंग के लिए इसमें डाल देंगे हम Cornflour. तो अभी हमने इसमें 2 टेबलस्पून भरकर डाला। मिक्स करेंगे, बाद में देखेंगे ज़रूरी लगता है तो और डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जब आप चिकन का कीमा यूज़ करें तो ध्यान रखें उसमें पानी ना हो, क्योंकि हमने बहुत सारी इसमें सब्जियां डाली है तो सब्जियों का भी पानी छूटता है। तो चिकन को पहले ड्राई करके बाद में उसका कीमा बनाएं। बहुत अच्छी तरह मिलाया हमने, आप देख सकते हैं मिक्सचर किस तरह का है। मिक्सचर ऐसा होना चाहिए कि हम आसानी से इनके कटलेट बना सकें। तो इस तरह से रोल करके हाथ पे एक बार ट्राई कर सकते हैं। कटलेट बनने में अगर दिक्कत हो रही है तो Cornflour मिलाया जा सकता है, डिपेंड करता है कितना पानी है मिक्सचर में।
ये हमें परफेक्ट लग रहा है। तो बस इसे 10 से 15 मिनट के लिए एक साइड पर रखते हैं और आज आपको एक डिलीशियस सी चटनी की रेसिपी देते हैं, बिल्कुल अलग, शायद ही आपने कभी बनाई होगी। चटनी बनाने के लिए हमने एक पॉट ले लिया यहाँ पर, फ्लेम को ऑन कर दिया है। हमारे पास कुछ लहसुन और हरी मिर्च है, तो ये 20 से 25 लहसुन की कलियाँ हैं। साथ में हम इसमें 10 से 12 हरी मिर्चें भी डाल देंगे। ये तीखी चटनी है। साथ में इसमें डालेंगे थोड़ा पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं, 2 से 3 टेबलस्पून। फ्लेम को हाई करके इतनी चीज़ों को हम बॉईल करेंगे। ये चटनी को बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में, 8 से 10 दिन तक ये ख़राब नहीं होती। Ramzan के लिए तो सबसे बेस्ट आइटम है ये। कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी-किसी को घर में स्पाइसी पसंद होता है और किसी को नहीं, तो हम ज़्यादा खाना हमारा स्पाइसी नहीं बना पाते क्योंकि जिसको स्पाइसी नहीं चलता वो कैसे खाएगा। तो इसीलिए इस तरह की चटनी बनाकर रखी जा सकती है ताकि वो चटनी के साथ अपना स्पाइस एंजॉय कर सकें, तीखापन एंजॉय कर सकें। हमारे घर में जनाब को तीखा बहुत पसंद है और हमें थोड़ा कम, तो हम ऐसे ही करते हैं, जनाब के लिए इस तरह की चटनी बनाकर रख देते हैं, वो तो खाने के साथ भी इसे एंजॉय करते हैं। इसमें बॉईल अच्छा सा आ गया है, तो यहाँ फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे। 3 मिनट लो फ्लेम पर कवर करके पकाएंगे। हमने यहाँ पर जो मिर्चियाँ यूज़ की है वो स्पाइसी वाली है, आप चाहें तो जो कम स्पाइसी वाली मिर्चियाँ होती हैं वो भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ लो फ्लेम पर 3 मिनट हो गए, लहसुन और मिर्च काफ़ी हद तक गल गए हैं। फ्लेम को बंद करेंगे, इसे अलग बर्तन में निकालेंगे। हमने इसमें ज़्यादा पानी नहीं डाला, थोड़ा सा पानी है इसमें, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करना है। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मिक्सचर ठंडा हो गया, ब्लेंडिंग जार में डालेंगे, ग्राइंड करेंगे। थोड़ा सा पानी इसमें था, वही पानी यूज़ किया हमने, बहुत ज़्यादा पानी ना रखें चटनी में। साथ में हमने यहाँ पर लिया है हाफ टी स्पून ज़ीरा और हाफ टी स्पून ही नमक, ये भी डालेंगे। थोड़ा शक्कर का पाउडर है 1 टीस्पून के आसपास, इसे भी डाल दिया हमने। साबुत शक्कर है तो वो भी डाल सकते हैं, वो भी ग्राइंड हो जाएगी। इतनी चीज़ों का पहले फाइन पेस्ट बनाएंगे। लहसुन और मिर्च को तो बारीक सा हमने ग्राइंड किया। हमारे पास यहाँ दही है, दही का हमने पानी अलग कर लिया, छन्नी में रख दिया था थोड़ी देर। 2 टेबलस्पून भरकर दही है, ये भी डाल देंगे। एक बार फिर से ग्राइंड कर लेंगे ताकि दही भी अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए साथ में।
दही डालकर भी एक बार हमने ग्राइंड कर लिया, इसे निकाल लेंगे बोल में। आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सी चटनी बनकर तैयार हो गई है इस तरह की। एक बार नमक को टेस्ट करना है, शक्कर और नमक अपने हिसाब से यहाँ भी एडजस्ट किए जा सकते हैं। फाइनली हम इसमें एक टीस्पून के आसपास Mustard Oil मिलाएंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा चटनी का। अगर आपके पास Mustard Oil नहीं है तो कोई और ऑयल डाल सकते हैं या कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। इसे थोड़ी देर फ्रिज में रखेंगे, तब तक कटलेट बनाएंगे। फ्रिज में रखने से ये और ज़्यादा सेट हो जाएगी, थोड़ी गाढ़ी सी हो जाएगी। हमने यहाँ पर चार से पाँच टेबलस्पून मैदा लिया, एक पिंच इसमें नमक डाल दिया था। पानी डालकर इसकी एक स्लरी बनाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे इस तरह और मिक्स करते जाएंगे। अच्छी सी गाढ़ी स्लरी बनाएंगे इसकी। थोड़ा थोड़ा डालना है, एक साथ नहीं। हमें अक्सर इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि मैम हम अंडा नहीं खाते तो अंडे की जगह हम क्या यूज़ करें। फिर काफ़ी बार ऐसे होता है लोगों को एलर्जी होती है अंडे से और वो अंडा नहीं खा सकते, तो उसके लिए स्पेशली हमने ये वाली आज कोटिंग बनाई है कि अगर आप अंडा नहीं खा सकते या मान लीजिए आपको नहीं डालना है तो इस तरह भी आप कटलेट को, कबाब को या कोई भी आप चीज़ जिसमें अंडे की कोटिंग करके फ्राई करते हैं वहाँ इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे बहुत अच्छी तरह हमने मिक्स किया, थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें डाला था। ये इस तरह का होना चाहिए, जैसे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है और एकदम पतला भी नहीं है। इस तरह एक पतली सी layer back of the spoon पे आनी चाहिए ऐसी। तो इसे बहुत अच्छी तरह मिलाकर एक दूसरे बर्तन में हम डाल देंगे जिसमें से हम कोटिंग करने वाले हैं। कोटिंग कर लेते हैं कटलेट्स की। थोड़े से ऑयल से हाथ को ग्रीस कर लेंगे तो आसानी से कटलेट बनेंगे हमारे। थोड़ा मिक्सचर हमने लिया। अब यहाँ जितने बड़े आप कटलेट बनाना चाहते हैं या जो भी शेप के बनाना चाहते हैं उस पर डिपेंड होता है कि आप कितना मिक्सचर लें। आप इसे बिल्कुल हेल्दी तरीके से भी बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने ये बना लिया तो ये कोटिंग ना करके आप सीधी तरह पैन पर भी हल्के से ऑयल में इन्हें बना सकते हैं या एयर फ्राई में बना सकते हैं। ऐसे होता है ना कभी-कभी हम हेल्थ कॉन्शियस होते हैं लेकिन ये सारी चीज़ें भी हमें खाने का मन होता है, तो ये भी एक ऑप्शन है। आप ये भी ऑप्शन को बना सकते हैं ये वाले कटलेट में। इसमें चीज़ ऐड ना करें तो ये हंड्रेड परसेंट हेल्दी हो जाएंगे। और जब पैन में भी आप बनाएं तो बस पैन को हल्का सा ऑयल से ग्रीस करें और कटलेट्स को उस पर रख दें, थोड़ी देर कवर कर दें ताकि अंदर तक अच्छी तरह से वो पक जाएं। बाद में पलटा कर थोड़ी देर पकाएं। तो इस तरह भी किया जा सकता है। बस हमने सिंपल इस तरह के राउंड कटलेट बनाए हैं ये शेप के। सबसे पहले स्लरी में डाल दिया हमने, बाद में इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे। बस सिंपल तरीके से हमारे chickencutlet बनकर तैयार हो गए। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। इसी तरह बनाकर इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं आप, दो हफ्तों तक ये फ्रीज़र में ख़राब नहीं होते। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत मोटिवेशन मिलती है।
और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि इसी तरह की इजी और आसान रेसिपीज़ आपको देखने को मिले। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने 12 कटलेट बनाकर तैयार किए, बड़े-बड़े मोटे-मोटे। अगर आप पतले से बनाएंगे तो 15 से 20 भी इतने मिक्सचर में आराम से बन जाएंगे। तो अब देर किस बात की, चलिए फ्राई करते हैं। सुपर। दोस्तों, हमें लगता है कि इस रेसिपी को देखने के बाद आप इसे तुरंत बना लेंगे, क्योंकि ये है बिल्कुल सिंपल और ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से बनी हुई, लेकिन टेस्ट इसका एक्स्ट्राऑर्डिनरी और ज़बरदस्त है। और हाँ, चटखारा चटनी ज़रूर बनाइएगा साथ में। चटकारा चटनी जनाब ने इसका नाम रखा है। जब भी हम ये बनाते हैं जनाब कहते हैं आज आपने चटखारा चटनी बनाई है, तो ये चटकारा चटनी साथ में ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि इन दोनों का कॉम्बिनेशन अल्टीमेट है। ज़रूर से हमारी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख़ास ख्याल रखिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में एक और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।